आज वैलेंटाइन डे है और कहा जाता है कि ये प्यार का दिन है। इस दिन को आज के युवा सेलिब्रेट भी करते हैं। तो चलिए आज के इस दिन को और खास बनाते हैं और एक खास कपल, Bollywood के पसंदीदा कपल की पहली मुलाकात और उनके प्यार की दास्तां बताते हैं। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल NBC Bharat पर। मैं हूं आपके साथ Komal Tiwari. क्या आपको पता है पहली मुलाकात में ही हेमा पर फिदा हो गए थे धर्मेंद्र? ड्रीम गर्ल से रोमांस के लिए देते थे रिश्वत।धर्मेंद्र को हेमा मालिनी से शादी के लिए खूब बेलने पड़े थे पापड़। धर्मेंद्र और हेमा मालिनी की पहली मुलाकात 1970 में फिल्म तुम हसीं मैं जवां की शूटिंग के दौरान हुई थी। दोनों ने फिल्म में मुख्य भूमिका निभाई थी। इस फिल्म की शूटिंग के दौरान ही धर्मेंद्र को हेमा से इश्क हो गया था। हालांकि धर्मेंद्र पहले से ही शादीशुदा थे और उनके बच्चे भी थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक हेमा मालिनी ने शुरुआती में धर्मेंद्र से दूरी बना ली थी, क्योंकि वह ऐसे आदमी के साथ रिश्ता नहीं रखना चाहती थी जो पहले से ही शादीशुदा हो। हालांकि धर्मेंद्र ने हार नहीं मानी और एक्ट्रेस को इम्प्रेस करने के लिए कोशिश करते रहे और फाइनली हेमा भी धर्मेंद्र पर मर मिटी। रूमर्स ये भी है कि एपिक शोले की शूटिंग के दौरान धर्मेंद्र ने लाइट बॉयज को रिश्वत दी थी और उन्हें सेट पर रोशनी खराब करने के लिए कहा था, ताकि रिटेक के बहाने वो अपनी ड्रीम गर्ल को अपनी बाहों में भर सके। जब शोले रिलीज हुई तो धर्मेंद्र और हेमा मालिनी की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री ने दर्शकों का दिल जीत लिया। बताया जाता है कि इस दौरान दोनों ने डेटिंग शुरू की। हेमा और धर्मेंद्र शादी करना चाहते थे, लेकिन इनके रास्ते इतने आसान भी नहीं थे। दरअसल धर्मेंद्र पहले से प्रकाश कौर से शादीशुदा थे और प्रकाश ने उन्हें तलाक देने से साफ इनकार कर दिया था। वहीं हेमा के परिवार वाले भी उनकी धर्मेंद्र से शादी करने के एकदम खिलाफ थे। एक्ट्रेस हेमा मालिनी के माता-पिता उनकी शादी जितेंद्र से करवाना चाहते थे। अब माँ-बाप के दबाव में आकर हेमा ने भी इस रिश्ते के लिए हाँ कह दिया था। जैसे ही धर्मेंद्र को ये बात पता चली हेमा की शादी जितेंद्र से हो रही है, वो सीधे हेमा मालिनी के घर पहुंच गए, जिसके बाद उन्होंने हेमा को खुद से शादी करने के लिए राजी कर लिया था। इसके बाद अपने प्यार को शादी का नाम देने के लिए उन्होंने अपना धर्म बदलकर इस्लाम धर्म अपना लिया था। धर्म परिवर्तन के बाद धर्मेंद्र ने अपने नाम दिलावर खान और हेमा ने अपना नाम आयशा भी रखा था, जिसके बाद साल 1980 में दोनों ने समाज के सभी रिवाजों को तोड़ते हुए शादी कर ली और हमेशा के लिए एक हो गए। धर्मेंद्र और हेमा ने 2 नवंबर 1981 को अपनी बड़ी बेटी ईशा देओल को वेलकम किया था और लगभग चार साल बाद 28 जुलाई 1985 को दूसरी बार अहाना देओल के माता-पिता बने धर्मेंद्र और हेमा मालिनी की जोड़ी Bollywood के सबसे प्यारी जोड़ियों में से एक है। वैलेंटाइन डे पर इस Bollywood कपल की प्रेम कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताएं। बाकी की खबरें के लिए बने रहिए NBC Bharat पर। नमस्कार।